हमेशा लोगों को अपनी फनी बातों और एक्ट से हंसाने वाली rakhi sawant इन दिनों अपनी शादी को लेकर चर्चा में बनी हुई है। rakhi sawant के मदीना पहुंचते ही आदिल खान और sherlyn chopra ने एक्ट्रेस के बारे में फिर से कुछ चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। शर्लिन ने पेपराजी से rakhi sawant की सुसाइड वाली बात को लेकर भी बात की है। rakhi sawant और आदिल खान का मामला बढ़ता ही जा रहा है। आए दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक नया खुलासा हो रहा है। अब sherlyn chopra ने rakhi sawant को लेकर नया खुलासा किया है। rakhi sawant ने अपने पति adil khan Durrani के खिलाफ पुलिस केस किया था और उन पर मारपीट व चीटिंग का आरोप लगाया था। इसी बीच अब एक्ट्रेस मॉडल sherlyn chopra इस मामले में आदिल खान का सपोर्ट कर रही है। शर्लिन इन दिनों आदिल राखी के मामले को लेकर काफी चर्चा में बनी हुई है। आदिल खान के बाद अब sherlyn chopra ने rakhi sawant पर गंभीर आरोप लगाए हैं। पेपराजी से बात करते हुए sherlyn chopra ने rakhi sawant और आदिल खान को लेकर चल रहे विवाद पर रिएक्शन दिया और आदिल का सपोर्ट किया। sherlyn chopra ने किया नया खुलासा किया है। शर्लिन ने आदिल को सही और राखी को गलत बताया है। शर्लिन ने कहा, मीडिया के सामने उसने मेरे आपत्तिजनक फोटो और वीडियो दिखाए हैं, उसे शर्म आनी चाहिए। वहीं पेपराजी के सामने शर्लिन के दोस्त ने rakhi sawant की सुसाइड वाली बात पर बोला कि वह खुद कभी सुसाइड नहीं कर सकती है, वह दूसरों को मजबूर कर देगी सुसाइड करने के लिए। बता दें कि rakhi sawant और sherlyn chopra के बीच छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है। बीते दिनों उनके बीच विवाद इतना बढ़ गया था कि दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत कुछ कहा था। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।